अलो फ्रेंड्स मैं हूँ जेसन रवी सत्य और सिनिमा की आवाज और समरी ओफ सिनिमा में आपका स्वागत करता हूँ फ्रेंड्स आज हम रनबीर कपूर और श्रदा कपूर की रोमांटिक कॉमेडी फिल्म तू जूटी मैं मकार का फिल्म ट्रेलर का रिव्यू करने वाले हैं जो 8th मार्च को रिलीज होने वाली है सिनिमा घरों में इस फिल्म को डिरेक्ट किया है टैलेंटिड डिरेक्टर लवरंजन ने जिनोंने और इस जैनर में प्यार का पंच नामा और सोमू के टीटू की स्वीटी जैसी फैबलिस फिल्मों को डिरेक्ट किया है फिल्म को प्रोड्यूस किया है खुद लवरंजन ने और अंकुर गर ट्रेलर में हम देखते हैं कि रनवीर कपूर जो की रिलेशनशिफ के वर्ल्ड में एक एक्सपर्ट हैं वो एक वेकेशन में मिलते हैं शर्दा कपूर से और टाइम पास करते करते रनवीर को प्यार हो जाता है उनसे बात इतनी आगे बढ़ जाती है कि शादी की बातें चलने लगती है उन दोनों की फैमिलीज के बीच तबी आता है ट्विस्ट हम देखते हैं कि अगर रनवीर इस प्यार के गेम में शेर थे तो श्रदा सवाशेर निकलती है पता चलता है कि श्रदा उससे प्यार नहीं करती और रनवीर की फैमिली में ही रनवीर को निकामा दिखा कर उससे शादी तोड़ना चाहती है क्यों वो हम फिल्म में देखेंगे पर यहां से हम देखते हैं कि दोनों में लव और शुरू हो जाता है श्रदा के कैरेक्टर को देखके लव रंजन की सोनू की टीटू की स्वीटी की नुसरत बरूच के कैरेक्टर की याद जलूर आती है जो की बुरी बात नहीं है आज पीपल लव नुसरत's विकेड रोल इन दाट फिर्म अवर रॉल ये फिल्म एक क्लासिक लव रंजन फिल्म लग रही है लग रहा है उन्होंने इस जैनल को मास्टर कर लिया है ट्रेलर में यूज किये गए डायलोग सूपर फणी है आशा करते हैं कि फिल्म में इससे भी अच्छे और फणी डायलोग सुनने को मिलेंगे फिल्म में रंबीर और श्रदा फ्रेश लग रहे हैं इनके अलावा हैं डेंपल कपाडिया, अनुबाव सिंग बासी और आयशा राजा भी दिखेंगे और सुना है बोनी कपूर प्रेश भी अक्टिंग का डेब्यू करने वाले हैं इस फिल्म में ये फिल्म होली के दिन रिलीज होने वाली है और इस फिल्म के कलर्स भी होली के त्योहार के जैसे वाइबरेंट है दोस्तों ट्रेलर काफी कलर्फूल लग रहा है और हम इस फिल्म को देखने के लिए काफी एकसाइटेड है तो वेल फ्रेंट्स ये था तू जूटी मैं मकार का ट्रेलर रिव्यू आपके लिए कैसा लगा ये कॉमेंट्स में बताईए अगर लाइक, सब्सक्राइब और नोडिफिकेशन बेल दबाईए तो गॉड ब्लेस यू और अगर नहीं दबाई तो प्लीज दबादीजे और हमारे एफर्ट्स को सपोर्ट और इंकरेज कीजिए रिव्यू को रंवीर कपूर और शदा कपूर के फैन दोस्तों के साथ जरू शेयर करना फिलाल के लिए मैं जेसन रवी विदा लेता हूँ थांक्यू, शुक्रिया और जैहिर